हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel Nursing Challengers के अंदर। दोस्तों आज हम फिर बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है सब्जेक्ट वाइज वो आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं और इससे पहले मैंने आपको बता दिए हैं फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। और आज हम जिस सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं वो है हमारा subject MSN medical surgical nursing. इससे तो बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं एम्स के एग्जाम के अंदर। दोस्तों बात करें fundamental of nursing and medical surgical nursing की, तो दोनों सब्जेक्ट से टोटल क्वेश्चंस की बात करें तो 100 प्लस क्वेश्चंस तो इन्हीं दो सब्जेक्ट से होते हैं। बाकी जो क्वेश्चंस होते हैं वो अदर ऑल सब्जेक्ट के होते हैं। उनके अंदर ओबीजी भी आ जाती है, फार्मेकोलॉजी भी आ जाती है और जो Pediatrics है वो भी आ जाती है, सीएचएन भी आ जाती है, सोशियोलॉजी भी आ जाती है। जो भी अपने नर्सिंग के सब्जेक्ट है वो सारे के सारे आ जाते हैं। लेकिन हंड्रेड प्लस कुछ जो क्वेश्चंस होते हैं वो तो सिर्फ दो ही सब्जेक्ट के होते हैं, fundamental of nursing and medical surgical nursing. हालांकि पिछली साल 2020 के अंदर साइकेट्रिक का पोर्शन सबसे ज़्यादा डाला गया था, कोई बात नहीं है, लेकिन इस बार आपको Medical surgical nursing सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी। और हो सकता है आपको ओबीजी या फिर पीडियाट्रिक हो, या हो सकता है जो फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग है वो ज़्यादा आपको देखने को मिले, लेकिन कुछ भी नहीं कह सकते ज़्यादा तो। लेकिन MSN सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, ये तो आप सभी को पता ज़रूर है। चलिए यहाँ पे प्रायोरिटाइज क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं और इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। आईबीक्यू और साटा वाले क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। पता है साटा क्या होता है? सेलेक्ट ऑल दैट अप्लाई, जहां पे आपको एक या एक से ज़्यादा ऑप्शंस सेलेक्ट करने होते हैं, ए बी एंड डी, ऐसे ऐसे ऑप्शंस आपको सर्च करने होते हैं और आपको वहां पे करेक्ट करने होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे गए थे प्रीवियस कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, जो एम्स के एग्जाम्स हुई थी उनके अंदर बहुत ही टिपिकल होते हैं ऐसे साटा वाले क्वेश्चंस, बहुत ही ज़्यादा टिपिकल होते हैं के बजाय जो भी आपको सिंगल लाइनर क्वेश्चंस मिलते हैं उनके बजाय। दोस्तों आज आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो भी बताए जा रहे हैं वो आपको पढ़ने ही पढ़ने और पढ़ाए भी जाएंगे। और इनके अलावा अगर आपको कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक लगे तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि आपको हम पढ़ा सकें। दोस्तों यहाँ पे Medical surgical nursing के जो भी NORCET AIIMS NORCET 2021 की तैयारी कर रहे हैं उन्हें आप ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी पता चल सके कि Medical surgical nursing के कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है 2021 के लिए। और आपको साथ ही अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए तो आप चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लेना और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट अपडेट जल्दी से जल्दी मिलती रहे। यहाँ पे देखिए पहला टॉपिक है ABG analysis, acid base balance. 2020 के अंदर भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे, करीबन तीन से चार क्वेश्चन इसी टॉपिक से पूछे गए थे दोनों शिफ्ट के अंदर।
Metabolic acidosis, metabolic alkalosis and respiratory acidosis and respiratory alkalosis. इन चारों से क्वेश्चंस पूछा ही पूछा जाता है। आपको लेब वैल्यू दी जाती है और पूछा जाता है कि इस पेशेंट में किस प्रकार का एसिड बेस बैलेंस हो रहा है, तो ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है। नेक्स्ट है वुंड हीलिंग। मैंने आपको फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर भी कहा था कि वुंड हीलिंग और वुंड मैनेजमेंट आपको पढ़ना है। यहाँ पे वुंड हीलिंग की स्टेज पूछी जा सकती है, नर्सिंग इंटरवेंशन आपको पूछा जा सकता है, तो वुंड हीलिंग आपको कंप्लीट टॉपिक पढ़ाया जाएगा और आपको पढ़ना भी है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है, इम्यूनिटी। इम्यूनिटी से तो क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है फ्रेंड्स, आप तो फाइव स्टार लगा दीजिए यहाँ पे। इम्यूनिटी से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा, चाहे किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाए, इम्यूनिटी से क्वेश्चन श्योर आपको पूछा जाएगा। इम्यूनिटी के अंदर सेल्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, भाई टी सेल्स है एंड बी लिम्फोसाइट सेल्स है, तो सेल्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट, इनसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एच आई वी, जो एच आई वी वायरस है, एड्स है, उसके बारे में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एच आई वी का रूट आपको पूछा जा सकता है, एच आई वी के लिए ड्रग ऑफ चॉइस आपको पूछी जा सकती है, और नीडल स्टिक इंजरी मैंने आपको फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर भी कहा था और यहाँ पर फिर बोल रहा हूँ, नीडल स्टिक इंजरी आप जरूर पढ़ लेना। नीडल स्टिक इंजरी एचआईवी के पर्सन्स के अंदर देखने को मिलती है। अगर एचआईवी के पेशेंट को आप जो है इंजेक्शन लगा रहे हो और अगर वही इंजेक्शन अगर आपको प्रिक कर जाता है तो आपको भी एचआईवी होने के चांसेस होते हैं। इसलिए नीडल स्टिक इंजरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका प्रिकॉशंस प्रिवेंशंस आपको पता होने चाहिए, वही एम्स के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, इसके बारे में जितना हो सके उतना आप पढ़ लेना। अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन है क्या, पहले तो आपको इसकी डेफिनेशन पढ़नी है, देन इसके बारे में जितना कुछ आपको मटेरियल मिले वो आपको पढ़ना है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए पेन, और मैंने आपको फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर कहा था कि ये फिफ्थ वाइटल साइन है। कितना वाइटल साइन है, कौन सा वाइटल साइन है, फिफ्थ वाइटल साइन, पांचवा वाइटल साइन है जिसके बारे में आपको पढ़ना है। स्केल्स, इसके अंदर जो भी स्केल यूज ली जाती है पेन के स्कोर को डिटरमाइन करने के लिए, वो स्केल आपको देखनी है। इसके इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, वो भी आपको तैयार करवाए जाएंगे। रिसेप्टर, कौन से रिसेप्टर्स होते हैं जो पेन का सेंसेशन आपको करवाते हैं, वो भी आपको पढ़ने हैं। साथ ही असेसमेंट मेथड, पेन को कैसे कैसे असेस किया जाता है, वो इमेज बेस्ड क्वेश्चंस के अंदर आपके आ जाएंगे। नेक्स्ट देखिए fluid and electrolyte imbalance, very important topic है फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस। यहाँ से लेबोरेटरी वैल्यू, जो लैब वैल्यू आती है वो भी आपको देखनी है। लैब वैल्यू से भी क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं और आपको फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और जो यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। हाइपोनेट्रीमिया, हाइपरकैलेमिया, हाइपोकैल्सीमिया, ये तीन टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। हाइपोनेट्रीमिया में होता क्या है, हाइपरकैल हाइपरकैलेमिया में क्या होता है एंड हाइपोकैल्सीमिया में क्या होता है। लेकिन यहाँ से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं ईसीजी चेंजेस के।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है दोस्तों। ईसीजी का चेंजेस जो होता है वो आपसे पूछा जाता है, अगर इन इस कंडीशन में किस प्रकार की ईसीजी आपको देखने को मिलेगी। 2020 के अंदर कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था, कोई बता सकता है? यहाँ पे 2020 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था हाइपोकैलेमिया। हाइपोकैलेमिया के अंदर ईसीजी चेंजेस कौन से देखने को मिलेंगे, वहां पे क्वेश्चन पूछा गया था आपको हाइपोकैलेमिया, आपको वहां पे करेक्ट आंसर करना था, लेकिन क्वेश्चन में आपको वहां पे दे रखा था यू वेव ईसीजी। कौन सी wave? U wave ECG are seen in, आपको क्वेश्चन में दिया गया था यू वेव ईसीजी किस में देखने को मिलती है, और वहां पे आपको करेक्ट आंसर करना था हाइपोकैलेमिया। हाइपोकैलेमिया यानी कि पोटेशियम का लेवल अगर बॉडी के अंदर कम हो जाता है तो उस कंडीशन में यू वेव पेशेंट में ईसीजी के अंदर देखने को मिलती है। ये क्वेश्चन 2020 के अंदर आपको पूछा गया था, और 2021 के अंदर हो सकता है आपको हाइपरकैलेमिया की ईसीजी पूछ ले, हाइपोकैल्सीमिया की ईसीजी पूछ ले, हाइपोनेट्रीमिया की ईसीजी पूछ ले। और यहाँ से दोस्तों फिर बता देता हूँ आपको, हाइपोकैल्सीमिया के साइन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइन एंड सिम्टम्स आपको याद करने हैं, जो साइंस आपने पढ़े हैं, Chvostek sign and Trousseau sign, दोनों साइन आप याद कर लेना, वहां से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वीडियो बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, वीडियो बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे गए हैं हाइपोकैल्सीमिया के टॉर्जू साइन एंड चॉवस्टेक साइन से। तो दोस्तों आपको ये जो तीन टॉपिक दिए गए हैं, तीनों टॉपिक्स आप अच्छे से क्लियर कर लेना। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मैनेजमेंट, और इनका मैनेजमेंट भी आप पढ़ लेना। अगर हाइपोकैल्सीमिया होता है तो आप क्या ट्रीटमेंट देंगे, क्या आप मैनेजमेंट करेंगे, एज ए नर्स आप क्या कर सकते हैं, तो वो मैनेजमेंट भी आप याद कर लेना। नेक्स्ट सिस्टम आता है अपना cardiovascular system. Cardiovascular system CVS से भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और इसके अंदर जो पहला क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो होता है मायोकार्डियल इंफ्राक्शन, जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं एमआई। ये फोन वाला एमआई नहीं है, ये मायोकार्डियल इंफ्राक्शन, जिसके अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है एंजाइम से। एंजाइम से क्वेश्चन पूछा जाता है। कभी कभार पूछा जाता है कि फर्स्ट वो एंजाइम कौन सा है जिसका लेवल सबसे पहले बढ़ता है एमआई के अंदर, और आपको पूछा जा सकता है मोस्ट सेंसिटिव कार्डियक मार्कर कौन सा है मायोकार्डियल इंफ्राक्शन का। तो वो एंजाइम्स आप देख लेना कौन कौन से एंजाइम्स है। T T, T T one, sorry T T नहीं है वो, आ, आपको याद करना है troponin, troponin first, troponin second, और जो सी के एम बी है, ये सारे के सारे एंजाइम्स आपको पढ़ने हैं और कौन सा लेवल कब बढ़ता है वो भी आपको याद करना है। साथ ही मायोकार्डियल इंफ्राक्शन का ट्रीटमेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मायोकार्डियल इंफ्राक्शन का पेशेंट आया आपके पास में तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, एज ए नर्स आप सबसे पहले क्या करेंगे, आपको वहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। प्रायोरिटी बेसिस क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे जाते हैं एम्स के एग्जाम के अंदर, प्रायोरिटी बेसिस क्वेश्चंस सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आपको ट्रीटमेंट और एंजाइम के बारे में पता होना चाहिए, मायोकार्डियल इंफ्राक्शन आप अच्छे से पढ़ देना। नेक्स्ट आता है एरिथमियाज।
एरिथमियाज में इमेज बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं और एरिथमियाज की साइन सिम्टम आपको पूछा जा सकता है। हार्ट फेलियर भी आपको याद रखना है। हार्ट फेलियर, हार्ट फेलियर से साइन सिम्टम पूछे जाते हैं। हार्ट फेलियर होने की वजह से कौन-कौन से साइन सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं। कभी कभार लेफ्ट साइड के हार्ट फेलियर के बारे में पूछा जाता है, कभी कभार राइट साइड के हार्ट फेलियर के बारे में पूछा जाता है। तो हार्ट फेलियर भी आपको याद रखना है, यहाँ पे शायद नहीं लिखा होगा लेकिन आपको हार्ट फेलियर भी अच्छे से पढ़ लेना है। नेक्स्ट देखिए कार्डियक टेम्पोनिड, कार्डियक टेम्पोनिड के बारे में आप सब कुछ पढ़ लेना। हाइपरटेंशन ये आप कंप्लीट पढ़ लेना। हाइपरटेंशन एक नॉर्मल कंडीशन है, एवरीथिंग यानी कि कम्युनिटी के अंदर सबसे ज़्यादा जो कंडीशन अभी देखने को मिल रही है वो है हाइपरटेंशन। तो हाइपरटेंशन आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसके अंदर जो डी ए एस एच डाइट दी जाती है उसके बारे में भी आप पढ़ लेना। साथ ही इसके अंदर हाइपरटेंशन के अंदर कौन कौन सी ड्रग्स यूज ली जाती है उनके बारे में आप पढ़ लेना। नेक्स्ट बेसिक, बेसिक जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है उसके अंदर आप क्या पढ़ेंगे, उसके अंदर आपको पढ़ना है हार्ट रेट, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ब्लड प्रेशर से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और साउंड्स जो एबनॉर्मल साउंड होती है जैसे मर्मर साउंड, आपने पढ़ा होगा मर्मर साउंड किसमें सुनाई देती है बताइए। फिर आपने अगर पढ़ा है तो आप बता दीजिए मर्मर साउंड कौन से पेशेंट्स के अंदर सुनाई देती है, तो वो क्या एक एबनॉर्मल साउंड है। तो ये जो एबनॉर्मल साउंड्स होती है उनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आपको ये जो चार पांच टॉपिक्स बताए इनके साथ में आपको heart failure, heart failure, heart failure के बारे में आपको पढ़ना है और साथ ही कंजेस्टिव हार्ट जो डिजीज होती है सी एच डी उसके बारे में भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए टॉपिक हीमेटोलॉजी, और हीमेटोलॉजी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो है एनीमिया। कौन सा है? एनीमिया। एनीमिया किसी भी टाइप का आपको पूछा जा सकता है। एनीमिया यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है हीमेटोलॉजी के अंदर। नेक्स्ट आता है थैलेसेमिया, ये भी आपको पढ़ना है। Next sickle cell anaemia, sickle cell anaemia से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, वो आपको सारे के सारे देखने हैं। आपको टॉपिक कंप्लीट पढ़ना है, क्वेश्चंस ऑटोमेटिक आप सोल्व कर पाओगे। अगर आपका टॉपिक क्लियर है तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, अगर आप क्वेश्चंस देख रहे हो तो फिर आपका जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा। आपको थ्योरी इनकी पढ़नी है। सबसे पहले आपको सिकल सेल एनीमिया होता क्या है ये आपको पढ़ना है। देन इसके होने की वजह क्या है, ईटियोलॉजिकल फैक्टर्स कौन कौन से जिनके वजह से सिकल सेल एनीमिया होता है। अब पैथोफिजियोलॉजी भी आ जाइए, फिर पैथोफिजियोलॉजी ये हुआ है तो हुआ क्यों है ये आपको पढ़ना है। Clinical manifestation, clinical manifestation sign symptom आपको पढ़ने हैं। सिकल सेल, सिकल सेल एनीमिया किसी पर्सन को हो गया है तो उसमें कौन कौन से बॉडी चेंजेस देखने को मिलेंगे, क्या क्या उस पर्सन में देखने को मिलेगा, ये आपको पढ़ना है। साथ ही नेक्स्ट आपको पढ़ना है फिर मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट के अंदर सर्जिकल मैनेजमेंट भी होता है और नर्सिंग मैनेजमेंट भी होता है और मेडिकल मैनेजमेंट भी होता है। तो आपको सारे के सारे मैनेजमेंट भी आपको पढ़ने हैं। इस प्रकार से आपको एक एक डिजीज कंडीशन को आपको पढ़नी है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखिए क्लॉटिंग फैक्टर। क्लॉटिंग फैक्टर से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कभी कभार पूछ लिया जाता है कि क्लॉटिंग फैक्टर थर्ड का नाम क्या है, क्लॉटिंग फैक्टर सिक्स्थ का नाम क्या है, क्लॉटिंग फैक्टर नाइन्थ का नाम क्या है, ऐसा क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाता है। तो क्लॉटिंग फैक्टर्स आपको सारे के सारे आने चाहिए। और जब वुंड हीलिंग के अंदर आपको पूछा जा सकता है, वुंड हीलिंग के अंदर भी आपको पूछा जा सकता है किस प्रकार का या कौन से टाइप का जो क्लॉटिंग फैक्टर है वो वुंड हीलिंग के अंदर हेल्प करता है, ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। तो आपको क्लॉटिंग फैक्टर सारे के सारे आपको पढ़ने हैं। देन आता है next blood product. Blood product के अंदर R B C, W B C, platelets, वो सारे के सारे ब्लड प्रोडक्ट्स आपको पढ़ने हैं। इनकी लाइफ साइकिल कितनी होती है, इनका स्टोरेज कितने दिनों के लिए किया जा सकता है। तो मैंने इसीलिए कहा है आपको जो फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग है उसके अंदर जो प्रोसीजर्स है वो सारे के सारे कुछ आप Medical Surgical Nursing से को रिलेट करते हैं। हर एक चीज़ एक दूसरे को रिलेट को रिलेट करती है। यहाँ पे जब आप नर्सिंग के अंदर पढ़ते हैं तो हर एक चीज़ एक दूसरे को कोरिलेट ज़रूर करती है। अब जब आप MSN पढ़ेंगे, जब आप MSN पढ़ेंगे तो आपको एना फिजियो भी पढ़नी पड़ेगी, एना एंड फिजियो भी पढ़नी पड़ेगी, आपको फार्मेकोलॉजी भी पढ़नी पड़ेगी, आपको इसका मैनेजमेंट यानी कि फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग भी आपको पढ़नी पड़ेगी। एज ए नर्स आप क्या करेंगे, तो देखिए एक सब्जेक्ट है कौन सा, MSN, लेकिन आप क्या क्या पढ़ रहे हो, एना फिजियो भी पढ़ रहे हो और साथ ही आप फार्मेकोलॉजी भी पढ़ रहे हो, साथ ही आप फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग भी पढ़ रहे हो। तो ये देखिए एक ही सब्जेक्ट के साथ आप तीन तीन सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, इसलिए बोला है जो Medical Surgical Nursing है उसके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट MSN ही होती है। ओके, नेक्स्ट देखिए ब्लड प्रोडक्ट के बारे में आप सब कुछ पढ़ लेना जितना आप हो सके। Next GI system, gastro intestinal system, 2020 के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया था वो पूछा गया था GERD, gastroesophageal reflux disease से 2020 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था और क्वेश्चन में पूछा गया था कि कौन सी पोजीशन आप GERD के पेशेंट को दोगे। यहाँ पे आपको पढ़ना है peptic ulcer disease, very very important questions बनते हैं पेप्टिक अल्सर डिजीज और गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज से। आपको पेप्टिक अल्सर के अंदर दो प्रकार के अल्सर्स आप पढ़ते हो, दोनों को आपको अच्छे से पढ़ना है। कौन सा खाना खाने से रिलीव होता है, कौन मतलब कौन से अल्सर के अंदर खाना खाने से पेन रिलीव होता है और कौन से अल्सर के अंदर खाना खाने से पेन ज़्यादा बढ़ता है, तो वो भी आपको याद करने हैं। ओके, पेप्टिक अल्सर डिजीज के अंदर हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट देखिए investigation, investigation oesophagus and bowel obstruction, bowel obstruction and oesophagus के इन्वेस्टिगेशन को लेकर आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई इसोफेगस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए जो इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस है वो कौन सा है, या फिर बॉवेल ऑब्स्ट्रक्शन को डायग्नोस करने के लिए इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस कौन सा है, तो ये भी क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए स्टोमक, अपेंडिक्स एंड पेनक्रियाज, इनके बारे में आप एनाफिजियो भी पढ़ लेना, MSN भी पढ़ लेना, जो भी इनकी बीमारी है वो भी पढ़ लेना, और ये होते क्या है वो भी आप पढ़ लेना। स्टोमक इंपॉर्टेंट है, अपेंडिक्स, अपेंडिसाइटिस से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसकी जो बीमारी है उससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और अपेंडिक्स किस जगह लोकेशन आपको पूछी जा सकती है, वेट कितना होता है, साइज कितनी होती है, एनाटॉमी फिजियोलॉजी भी आपको पढ़नी है। पेनक्रियाज के अंदर जो तीन सेल्स होती है जिलेट ऑफ लैंगरहैंस के अंदर, वो तीनों सेल्स कौन कौन सी हार्मोन प्रोड्यूस करती है, कौन सी बीमारी इसकी वजह से हो सकती है अगर हार्मोन जो है टाइम पर सिक्रेट ना हो या फिर कम उनका सिक्रेशन हो तो। तो ये जो सारी की सारी कंडीशंस है वो आपको पढ़नी है। इनकी एनाटॉमी फिजियोलॉजी पढ़ लेना और इनकी जो डिजीज कंडीशन है वो भी आपको पढ़नी है। नेक्स्ट देखिए हर्निया, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया था और हर्निया के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया था 2020 के अंदर वो क्वेश्चन था हर्नियल पेस का। जो हर्निया पेस आता है वो यूज करते हैं और उसमें इमेज बेस्ड क्वेश्चन आपको बताया गया था और आपको पूछा गया था कि कौन से टाइप का मेस आप यूज करेंगे इस टाइप के हर्निया के अंदर। हालांकि वो क्वेश्चन मेरे को अच्छे से याद नहीं है, जिसको याद हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना, जिन्होंने 2020 में पेपर दिया है वो बता सकते हैं जी। हर्निया से क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट है अपर जीआई हेमरेज, जो अपर जीआई हेमरेज है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल हेमरेज है, उससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Next gall stones and rectal disorder, जो पथरी होती है, स्टोन्स होती है, उससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। किडनी स्टोन हो चाहे गोल स्टोन हो, कोई सा भी स्टोन हो, आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए इसी के अंदर लेप्रोस्कोपिक सर्जरी से क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है inflammatory bowel disease, IB disease, short form में कहते हैं आईबीडी, इन्फ्लामेटरी बॉवेल डिजीज, जिसके अंदर Crohn's disease and ulcerative disease आपको पढ़नी है। नेक्स्ट डायरिया, डायरिया भी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है डायरिया। आप Pediatrics के अंदर भी पढ़ते हैं, Medical Surgical Nursing के अंदर भी आप पढ़ते हैं और फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर भी पढ़ते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या आप कहाँ कहाँ पे पढ़ते हैं। डायरिया आप जो Medical Surgical Nursing के अंदर पढ़ते हैं वो एडल्ट वन का पढ़ते हैं, जब आप पीडियाट्रिक के अंदर पढ़ते हैं तो वो बच्चों का पढ़ते हैं और आपको वहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है most common causative agent of diarrhoea in children, बच्चों के अंदर मोस्ट कॉमन जो पॉजिटिव एजेंट होता है डायरिया का वो कौन सा होता है, आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है और ये आप कहाँ पढ़ते हैं, पीडियाट्रिक के अंदर। अब देखिए आप फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर क्या पढ़ते हैं, O R S, O R S oral rehydration solution का आप कंपोनेंट्स, कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं वो सारे के सारे आप फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर पढ़ते हैं। तो यानी कि आप हर एक चीज़ को कोरिलेट करके पढ़ेंगे तो ही आपको समझ में आएगा और अच्छे से आप पढ़ पाओगे, तभी आप सेलेक्ट हो पाओगे। आपको सिर्फ क्वालिफाई ही नहीं होना है, एम्स के अंदर सिर्फ क्वालिफाई होने के लिए आप तैयारी नहीं कर रहे हो, आपको वहाँ पे सेलेक्ट भी होना है।
आपको वहाँ पे सिलेक्शन लेना है, अपनी एक सीट वहाँ पे बचा के रखनी है, तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा। अगर आपको सफलता लेनी है तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा। ऐसा तो है नहीं घर बैठे बैठे आपको सफलता मिल जाएगी, नहीं मिलेगी, कभी भी नहीं मिलेगी, आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आप आगा आपको आगे बढ़ना है तो आपको पढ़ना भी पड़ेगा। चलिए आगे के टॉपिक्स देखिए। लीवर, लीवर से हिपेटाइटिस इंपॉर्टेंट है। हिपेटाइटिस में A B C D E जो भी है वो सारे के सारे आपको टाइप्स इसके पढ़ लेने हैं। नेक्स्ट है लीवर सिरोसिस। लीवर सिरोसिस के अंदर भी पोर्टल हाइपरटेंशन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है एंजाइम्स। लीवर से जो एंजाइम्स रिलीज होते हैं S G O T and S G P T, इनके बारे में आप कंप्लीट डिटेल में पढ़ लेना। नेक्स्ट है अल्कोहलिक लीवर डिजीज। जो भी अल्कोहलिक लीवर डिजीज होती है वो भी आपको पढ़ लेनी है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए रेस्पिरेटरी सिस्टम। रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर कोविड नाइन्टीन आपको पढ़ना ही पढ़ना, जितना कुछ मटेरियल आपको कोविड नाइन्टीन से मिले वो आपको तो पढ़ना ही पढ़ना है। Next acute respiratory distress syndrome, जिसे A R D S short form में कहा जाता है, तो जो ए आर डी एस है वो भी आपको कंप्लीट पढ़ना है। नेक्स्ट पल्मोनरी एम्बोलिज्म, इसके बारे में भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट है chronic obstructive pulmonary disease C O P D, और इसके अंदर भी कौन सा इंपॉर्टेंट है, एम्फाइसीमा। एम्फाइसीमा आपको पढ़ना ही पढ़ना है। सी ओ पी डी से ऑक्सीजन फ्लोरेट भी पूछी जाती है। फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग के अंदर मैंने आपको बताया था ऑक्सीजन थेरेपी, तो सी ओ पी डी के अंदर कौन सा जो है ऑक्सीजन थेरेपी के लिए इंस्ट्रूमेंट यूज लिया जाता है आपको पूछा जा सकता है। और आपको पूछी जा सकती है कितनी ऑक्सीजन डिलीवर की जाती है सी ओ पी डी के पेशेंट को। नेक्स्ट देखिए tuberculosis, very very important topic tuberculosis. Anti tubercular drugs भी आप पढ़ लेना, ट्यूबरकुलोसिस के बारे में भी आप पढ़ लेना, और इसके डायग्नोसिस, मैनेजमेंट, पॉजिटिव एजेंट्स सब कुछ आप पढ़ लेना। एसिड फास्ट बेसिलाई की वजह से होने वाली डिजीज कंडीशन है ट्यूबरकुलोसिस, और वो कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, वो है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई। तो ये आपको याद रखना है कौन सी टेक्निक्स यूज की जाती है इनको डिटरमाइन करने के लिए, वो सारी की सारी आपको पढ़नी है और मैं आपको पढ़ाऊंगा। ओके, नेक्स्ट टॉपिक देखिए पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट PFT, ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट देखिए एंडोक्राइन सिस्टम, इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर। डायबिटीज, डायबिटीज से 2020 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था कि जो डायबिटीज मेलाइटस है वो एक ऑटोनॉमिक डिजीज कंडीशन है, यानी कि आपको ऑटोनोमस डिजीज कंडीशन को लेकर क्वेश्चन पूछा गया था। मेरे को कंप्लीट क्वेश्चन पता नहीं है, किसी को पता हो तो भेज देना, लेकिन यहाँ से डायबिटीज मेलाइटस से ऑटोनोमस डिजीज कंडीशन से लेकर कुछ क्वेश्चन आपको पूछा गया था 2020 के अंदर, और डायबिटीज से क्वेश्चन हर बार पूछे ही पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हाइपोथायरॉयडिज्म, थायराइड ग्लैंड की डिसऑर्डर्स भी आपको पूछे जा सकते हैं। हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से क्या होता है उसके बारे में आपको पूछा जा सकता है। और एक और टॉपिक मैं आपको बता देता हूँ, और वह है BMR।
कौन सा है? B M R, biomedical sorry B M R, basal metabolic rate, B M R से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नॉर्मल वैल्यू आपको पूछी जा सकती है, फैटी फैटी पीपल की आपको पूछी जा सकती है, थिन पीपल की आपको पूछी जा सकती है, भाई पतले लोगों की या फिर मोटे लोगों की भी आपको बी एम आर पूछी जा सकती है और आपसे निकलवाई भी जा सकती है। और इसका जो फॉर्मूला है, इसका जो फॉर्मूला है वो 2020 में पूछा गया था। फिर से बता रहा हूँ दोस्तों, इसका जो फॉर्मूला है बी एम आर का वो 2020 के अंदर पूछा गया था और आपको चार ऑप्शन दिए गए थे। एक ऑप्शन एक्सेप्ट से वहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था और एक एक जो ऑप्शन था वो आपको चूज करना था जो बी एम आर का फॉर्मूला नहीं था। बाकी सारे के सारे ऑप्शंस क्या थे, बिल्कुल सही थे बी एम आर को लेकर। यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक देखिए, basics of hormone. Endocrine system के अंदर क्या पढ़ते हैं हम, हार्मोन। तो हार्मोन जितने भी है वो सारे के सारे हार्मोन्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, कौन कहाँ से सिक्रेट हो रहा है ये आपको पता होना चाहिए, कौन से हार्मोन की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज कंडीशन हो रही है वो भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है diabetes insipidus and S I A D H, ये टॉपिक्स भी कभी कभार पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए अपना एक्सक्रीटरी सिस्टम। एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, यूरिन एनालिसिस ये आपको पढ़ना है, ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस ये भी आपको पढ़ना है। लेकिन ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस के अंदर जो मेन टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है नेफ्रोटिक सिंड्रोम। नेफ्रोटिक सिंड्रोम आपको पढ़ना ही पढ़ना है। इसके साइन सिम्टम्स भी पूछे जाते हैं, इसका मैनेजमेंट भी आपसे पूछा जाता है। तो साइन सिम्टम भी इसके इंपॉर्टेंट है, मैनेजमेंट भी इंपॉर्टेंट और डायग्नोसिस भी कभी कभार पूछ लिया जाता है। तो ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस के अंदर नेफ्रोटिक सिंड्रोम आपको याद करना ही करना है। नेक्स्ट देखिए किडनी। किडनी के अंदर मैंने आपको कहा था अभी स्टोन, स्टोन तो आप पढ़ लेना। किडनी स्टोन में मोस्ट कॉमन आपको पूछा जा सकता है, किडनी स्टोन के बारे में आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, ओके। और किडनी के अंदर अगर कैंसर हो जाता है उस, उसकी वजह से क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं उसके बारे में भी आपको पूछा जा सकता है। तो किडनी के अंदर आपको स्टोन और कैंसर जैसी घातक बीमारियों के बारे में आपको स्टडी करना होगा। नेक्स्ट है ब्लैडर। ब्लैडर के अंदर Foley's catheter and trauma. Bladder के ट्रॉमा हो जाए तो क्या क्या पेशेंट्स के अंदर हो सकता है, क्या मैनेजमेंट आप करोगे। फोलेज कैथेटर आप लगा रहे हो तो प्रोसीजर के दौरान आपको क्या ध्यान रखना है। फोलेज कैथेटर के आपको इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी आपको पूछे जा सकते हैं। तो ये सारे के सारे आपको पढ़ने हैं। नेक्स्ट है यूरिथ्रा एंड पेनिस से कौन कौन से क्वेश्चंस, ट्रॉमा को लेकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिमोसिस, पैराफिमोसिस एंड हाइपोस्पाडियासिस, ये कंजेनाइटल डिजीज कंडीशन है जो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। फिमोसिस में क्या होता है, पैराफिमोसिस में क्या होता है, हाइपोस्पाडियासिस क्या होता है और कैसे इनका ट्रीटमेंट किया जा सकता है, ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस क्या है इनका, ये भी आपको पूछा जाता है। Next prostate gland, prostate gland से जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है B P H, benign prostate hypertrophy and cancer. Prostate gland के कैंसर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी को लेकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट यहाँ पे टॉपिक है टेस्टिस। टेस्टिस के अंदर कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हाइड्रोसील को लेकर क्वेश्चन पूछा जाता है और अनडिसेंडेंट टेस्टिस को लेकर क्वेश्चंस पूछा जाता है, जिसको क्रिप्टो ऑर्गेनाइज सॉरी क्रिप्टोर्जाइडिज्म कहा जाता है, तो ये भी आपको पूछा जाता है। नेक्स्ट डायलाइसिस, ये तो इंपॉर्टेंट है, डायलाइसिस से तो क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। Next chronic sorry chronic kidney disease, जिसे सी के डी कहा जाता है, C K D chronic kidney disease, इसके बारे में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए central nervous system, very very important और बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है हमारी बॉडी का, सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इसके बिना शरीर में कुछ भी नहीं है। आज मैं बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं तो किसकी वजह से? नर्वस सिस्टम की वजह से। आप देख रहे हैं किसकी वजह से? नर्वस सिस्टम की वजह से। अरे जिसके पास नर्वस सिस्टम है ही नहीं, क्या उसका बॉडी वर्क कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। आपने पैरालिसिस के पेशेंट्स देखे होंगे, उनके किसी के हाथ पैरालाइज हो जाता है, किसी का पैर पैरालाइज हो जाता है। आप पैर को कुछ भी करना, पैर में किसी भी प्रकार का कोई मूवमेंट नहीं होगा, क्योंकि पेशेंट को पता ही नहीं चल रहा है, उसका नर्वस सिस्टम काम ही नहीं कर रहा है पैर का, इसीलिए तो पैरालाइज हुआ है। इसीलिए बोलता हूँ जो नर्वस सिस्टम है बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है हमारी बॉडी का, हर एक एक्टिविटी को रेगुलेट करने वाला सिस्टम है सेंट्रल नर्वस सिस्टम। यहाँ से देखिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहला ही टॉपिक है सीजर, और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसकी ड्रग ऑफ चॉइस भी पूछी जाती है, कोई सा भी सीजर उठा के आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सीजर किसी पर्सन को आ रहे हैं तो एज नर्स आप क्या करेंगे, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। क्वेश्चन आपको किसी प्रकार से पूछा जा सकता है, आपको सीजर पढ़ना ही पढ़ना है। सीजर के अंदर आपको जनरलाइज्ड टॉनिक क्लोनिक सीजर पढ़ना है, एब्सेंस सीजर पढ़ना है, और जो भी इसके टाइप है वो सारे के सारे आपको पढ़ने हैं। नेक्स्ट है स्ट्रोक या हेमरेज, ये भी आपको पढ़ना है, स्ट्रोक आपको कंप्लीट पढ़ना है। नेक्स्ट पार्किंसंस डिजीज, हालांकि ये साइकेट्रिक के अंदर आप पढ़ते हैं, लेकिन ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम की डिजीज कंडीशन है। तो पार्किंसन डिजीज किसकी वजह से होती है, कौन सी जो केमिकल्स होते हैं उसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो पार्किंसंस डिजीज ही पेशेंट के अंदर देखने को मिलती है। ये सी क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। पार्किंसंस डिजीज के अंदर कौन से कौन से साइन सिम्टम देखने को मिलते हैं, क्या मैनेजमेंट करोगे आप, फार्मेकोलॉजी से इसका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो पार्किंसन डिजीज आपको पढ़नी है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस आपको पढ़ना है, माइग्रेन या फिर हेडेक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं, जितनी भी थ्योरेटिकल पोर्शन बनता है वो आपको पढ़ना है। नेक्स्ट टॉपिक देखिए इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम, स्किन। स्किन से कौन कौन से क्वेश्चंस बनते हैं, कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बेसिक स्किन लीजन, ये आप कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के अंदर भी पढ़ते हैं। Basic skin lesions, macule, papule, ये सारे के सारे आपने पढ़े होंगे। उनकी साइज से क्वेश्चंस कभी कभार पूछ लिया जाता है कि वन एम एम से कम अगर किसी की साइज है तो उसे क्या कहेंगे, और मैक्यूल क्या होते हैं, पेप्यूल क्या होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस भी आपको पूछ लिए जाते हैं। तो बेसिक जो स्किन लीजन्स होते हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। एक्जिमा या फिर डर्मेटाइटिस से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
एक्जिमा और डर्मेटाइटिस के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है सोरियासिस, नेक्स्ट है स्केबीज, नेक्स्ट है स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम। तो इस सिंड्रोम के बारे में भी आप पढ़ लेना, स्केबीज के बारे में पढ़ लेना, सोरियासिस के बारे में पढ़ लेना और स्किन की एनाटॉमी फिजियोलॉजी भी आप पढ़ लेना, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी भी आप पढ़ लेना। कौन कौन सी लेयर्स होती है और उनके अंदर कौन कौन सी लेयर्स होती है वो भी पूछे जाते हैं। ब्लड सप्लाई आपको पूछी जा सकती है, ये कितने परसेंट बॉडी वेट के होती है, ये सब क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो आपको एना फिजियो भी आपको पढ़नी है। नेक्स्ट टॉपिक है ऑन्कोलॉजी। ऑन्कोलॉजी यानी कि कैंसर, और कौन कौन से कैंसर आपको पढ़ने हैं। लंग्स कैंसर जो अभी वर्ल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा है। मेल के मेल कैंडिडेट की बात करें तो लंग्स कैंसर आपको सबसे ज़्यादा वहाँ पे करना है। अगर आपको पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा विश्व के अंदर कौन सा कैंसर हो रहा है तो आपको लंग्स कैंसर बताना है। नेक्स्ट है ब्रेस्ट कैंसर। देखिए थायराइड कैंसर भी आपको पढ़ना है, ब्रेस्ट कैंसर वर्ल्ड के अंदर पूछे, चाहे फिर वो इंडिया के अंदर पूछे, चाहे फिर वो फीमेल्स के अंदर पूछे, यानी कि फीमेल्स के अंदर आपको पूछा जाए कि विश्व के अंदर सबसे ज़्यादा कैंसर फीमेल्स के अंदर कौन सा होता है तो आपको ब्रेस्ट कैंसर करना है। अगर आपको इंडिया का पूछा जाए, सिर्फ एक पर्टिकुलर देश का पूछा जाए, तो भी आपको आंसर क्या करना है, ब्रेस्ट कैंसर। सर्वाइकल कैंसर के बारे में भी आप पढ़ लेना, 2020 के अंदर भी क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सी वैक्सीन सर्वाइकल कैंसर के अंदर दी जाती है, H P V vaccine, H P V और वैक्सीन, और आपको इसका पॉजिटिव एजेंट भी आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट ओरोफेरेंजियल कैंसर, दाने दाने में पान मसाला, सुना है ना, दाने दाने में केसर का दम, पान मसाला जो अभी प्रचलित है, जिसमें अक्षय कुमार वो जो सॉरी अजय देवगन बोलते हैं कि दाने दाने में केसर का दम, तो वो कौन सा कैंसर है, वो कौन सा कैंसर देता है दाने दाने में केसर का दम, ओरोफेरेंजियल कैंसर। पान मसाला के अंदर जो केसर का दम आता है वो दम किसी किसी का दम भी निकाल देता है, तो आपको ऐसा दम नहीं आजमाना है। Next prostate cancer, prostate cancer से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए musculoskeletal system, musculoskeletal system से फ्रैक्चर के बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अलग अलग टाइप्स होते हैं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जिनसे जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है नोड को लेकर, जो इनके अंदर पर्टिकुलर नोड्स बनते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के अंदर आपने पढ़े होंगे, नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, मैं पढ़ा दूंगा आपको। जो नोड्स होते हैं उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस के अंदर भी बनते हैं, उनके बारे में पूछा जाता है। Nursing care for a immobile patient, जो इमोबाइल पेशेंट होते हैं, इमोबाइल का मतलब है जो अपनी खाट पे ही पड़े रहते हैं, ओके, जो चल नहीं सकते फिर नहीं सकते, उन पेशेंट की नर्सिंग केयर आपको बतानी है। नर्सिंग केयर के बारे में आपको कंप्लीट पढ़ लेना है कि ऐसे पेशेंट्स को आप कौन कौन सी केयर प्रोवाइड करवा सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखिए ऑप्थेल्मोलॉजी, आई से जो क्वेश्चंस बनाते हैं मतलब पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं कैटरेक्ट एंड ग्लूकोमा। ग्लूकोमा तो इंपॉर्टेंट है, open angle glaucoma and close angle glaucoma दोनों इसके टाइप है, वो सारे के सारे आपको पढ़ने हैं। और ग्लूकोमा जो पढ़ते हैं आप जिसके अंदर इंक्रीज आईओपी, आईओपी जो इंट्राओकुलर प्रेशर है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ग्लूकोमा हो जाता है। तो आईओपी को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज लिया जाता है, कभी कभार इसकी इमेज भी दिखा दी जाती है, तो क्वेश्चन आपको कैसे भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है इन्फेक्शंस, आई में किसी भी प्रकार का कोई इन्फेक्शन हो जाए उसके लेकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इन्वेस्टिगेशन कौन कौन से डायग्नोसिस किए जाते हैं वो इन्वेस्टिगेशन आपको पूछे जा सकते हैं। E N T, E N T का टॉपिक आप पढ़ लेना। नेक्स्ट है जनरल सर्जरी, जिसके अंदर ऑपरेशन थिएटर ऑफ पोजीशंस, जो ओटी के अंदर जो पोजीशंस दी जाती हैं, जो भी प्रोसीजर परफॉर्म किया जाता है उस दौरान जो पोजीशंस दी जाती है उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है स्यूचर्स, स्यूचर्स से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और AIIMS NORCET 2020 के अंदर दो क्वेश्चन प्रत्येक शिफ्ट, यानी दोनों शिफ्ट के अंदर दो दो क्वेश्चन पूछे गए थे, चार क्वेश्चन यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे दोनों शिफ्ट के अंदर। तो स्यूचर से क्वेश्चन अभी कंटिन्यूस आ रहे हैं, स्यूचर आपको कंप्लीट पढ़ना ही पढ़ना है। नेक्स्ट है इंस्ट्रूमेंट्स, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनकी इमेज बेस्ड क्वेश्चंस आपको बता दिए जाएंगे। नेक्स्ट है वुंड हीलिंग या इन्फेक्शन, ये मैंने आपको बता ही दिया है। नेक्स्ट है न्यूट्रिशन, ओटी ऑपरेशन के बाद में कौन सा न्यूट्रिशन आपको देना है, ऑपरेशन से पहले आपको कौन सा न्यूट्रिशन देना है और कब आपको एनपीओ रखना है वो भी आपको पता होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट देखिए trauma and burn, very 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 important topic है बर्न। कोई भी जल जाए तो आप क्या उसका मैनेजमेंट करेंगे, कितने कितने टाइप से वो जल सकता है, मतलब बर्न कितने टाइप का होता है वो भी आपको पढ़ना है, और क्या क्या आप मैनेजमेंट इसके अंदर कर सकते हैं। अगर ट्रॉमा हुआ है या फिर बर्न किसी पर्सन को हुआ है तो आप क्या क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं। यहाँ से देखिए ट्रॉमा एंड बर्न से कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। Glasgow coma scale, very very important topic है, जीसीएस, ग्लासगो कोमा स्केल, ये आपको पढ़ना है और मैं आपको पढ़ा दूंगा और अच्छे से। Next basics of trauma management, management आपको पढ़ना है। हेड ट्रॉमा आपको पढ़ना है। Burn and fluid management, burn किसी पर्सन को हुआ तो कौन सा फ्लूइड आप दोगे, कितना फ्लूइड आप दोगे, ये सारा का सारा आपको पढ़ना है। ये फ्लूइड मैनेजमेंट और बर्न के बारे में आपको पढ़ना है। इन्वेस्टिगेशन ऑफ ट्रॉमा, ट्रॉमा की इन्वेस्टिगेशंस कौन कौन सी की जाती है, सीटी स्कैन, एमआरआई जो भी की जाती है उनके बारे में आपको पढ़ना है। नेक्स्ट यहाँ पे इतने ही टॉपिक है दोस्तों, इतने कुछ जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने बताए वो सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारे के सारे आपको टॉपिक्स पढ़ने ही पढ़ने हैं। इनके अलावा अगर आपको कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक लगे दोस्तों, फिर बोल रहा हूँ, अगर आपको इनके अलावा कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक लगे तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, ताकि उन टॉपिक्स पे भी आपको पढ़ाया जा सके। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, आपको मिलेंगे ओबीजी के इंपॉर्टेंट टॉपिक। ओबीजी से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो पूछे जाते हैं एम्स के अंदर, वो आपको नेक्स्ट पार्ट के अंदर मिलने वाले हैं। और दोस्तों आप अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर देना ताकि उन्हें भी पता चल सके और अपनी तैयारी कंटिन्यूस करते रहना। एग्जाम बहुत जल्द आपके आने वाले हैं। एग्जाम बहुत जल्द का मतलब ये है कि 4-5 महीने और बचे हैं। टाइम जाने में वक्त नहीं लगता है, टाइम एक एक दिन आपका निकल रहा है। जब एग्जाम पास में आ जाएंगे तो फिर बोलेंगे यार 10 दिन बचे अपने पास, तो बस। तो इसीलिए बोल रहा हूँ अभी से आप अपनी तैयारी में लग जाओ, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी अगर आप तैयारी करते हैं तो। ठीक है फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.